स्टूडेंट, तो आज हम स्टार्ट करते हैं class nine chapter two polynomial exercise 2.3 का क्वेश्चन नंबर टू। तो पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे। Find the remainder when x cube minus a x square plus six x minus a is divided by x minus a. ये क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन फर्स्ट की तरह ही है, बस इसमें जो एक्स की वैल्यू रखनी है वो कुछ अल्फ़ाबेट में रखनी है। तो हमें ये पॉलिनोमियल दी हुई है और एक ये हमें पॉलिनोमियल दी हुई है, तो इसका हमें रिमाइंडर बताना है। तो वही है, दो तरीके होते हैं, एक तो पहले हम इससे हम जीरोस पता कर लें और दूसरा हम इसको इससे डिवाइड करते हैं। ओके, तो हम करते हैं इसका आंसर। तो हम पहला वाला चुनेंगे क्योंकि जो डिवाइडेड वाला है वो हमारा क्लास टेंथ में आता है। तो x minus a is equals to में ज़ीरो रखेंगे। मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया भी है कि अगर कोई भी पॉलिनोमियल होता है तो उसके बराबर हम ज़ीरो रखते हैं तो हमारे उससे ज़ीरोज़ निकल के आ जाते हैं। तो x minus a is equals to में ज़ीरो रखने से x is equals to में a, क्योंकि a जो है वो इधर चला जाएगा, तो x is equals to में a हो चुका है। तो हम इसको अब हम पुट कर देंगे इसमें, तो p x is equals to में x cube minus a x square plus six x minus a. तो p माइनस नहीं a, ओनली a, क्योंकि माइनस नहीं है। तो p a is equals to में a का whole cube minus a, a का whole square plus six a minus a. अब a का होल क्यूब क्या होता है हमारा, ए क्यूब माइनस ए का होल स्क्वायर इंटू ए, यानी कि ए क्यूब हो जाएगा, plus six a minus a. अब a cube minus a cube cut चुका है और सिक्स ए माइनस ए बचा है। ओके, तो सिक्स ए माइनस ए। अब जब six a minus sorry six a minus a करेंगे तो फाइव ए आ जाएगा। जो इस क्वेश्चन का रिमाइंडर आया है वो हमारा आया है फाइव ए, यानी कि ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.